तो गाइज almighty Guidance के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो कंप्लीट Indian Polity में हम पढ़ रहे थे historical background of Indian Constitution. तो गाइज काफ़ी सारी वीडियोस जो हैं हो चुके हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हमको Indian Polity में या फिर Indian Constitution में पढ़ना है, कौन-कौन सी बुक्स या फिर उसके अलावा ये जो बेयर एक्ट है ये हमको देखना है। गाइज इससे पहले भी हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का पार्ट वन देख चुके हैं। तो गाइज अगर आपने वो सारी वीडियोस नहीं देखी हुई हैं तो अपने बेसिक कंसेप्ट्स को क्लियर करने के लिए गाइज आप उनको भी देखें। तो गाइज लेक्चर शुरू करने से पहले देखते हैं कुछ खूबसूरत लाइनें। देखिए क्या लिखा है, जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है, जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है उनके पीछे एक दिन काफिला होता है। तो गाइज अगर आप किसी भी Competitive Exam की तैयारी कर रहे हैं गाइज मैं तो आपको यही सुजेस्ट करूंगा कि आप उसे आइसोलेशन में तैयार करें। गाइज आपको जो मेहनत करनी है उसका शोर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। उस मेहनत के बाद जो आपका सक्सेस आएगा गाइस वो खुद ही शोर मचाने के लिए काफ़ी होगी। तो अगर आप इस वक्त मुश्किल के दौर में यानी कंपटीशन की तैयारी करते हुए Competitive Exam के अलग-अलग जो कंपोनेंट्स हैं उनको आप भली भांति पूर्वक से अच्छे डिटेल से पढ़ रहे हो गाइज, इसके लिए आपको अकेला रहना होगा। आज की डेट में आप अकेले होंगे, लेकिन कल जब आप आईएएस, आईपीएस, आईआरएस या किसी भी अच्छे लेवल के एग्जाम को क्लियर कर लेंगे तो गाइज आपके पास वो सब सुख सुविधाएं होंगी जो आपने कभी सोची भी नहीं थी। और आज आप अकेले हैं, लेकिन उस समय उस वक्त आप जिस रास्ते पर चलेंगे आपके पीछे काफिले चलेंगे। तो गाइज देखते हैं आज का वीडियो। तो देखिए historical background of Indian Constitution हम पढ़ रहे थे। इसके लिए मैंने आपको बता दिया हुआ कि LMLaxmikanth की Polity खरीदनी है आपको, अगर नहीं है तो पीडीएफ फॉर्म में आप मुझे almightyguidance@gmail.com पर आप मुझे मेल करें, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। इसके अलावा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ने के लिए आपको यूनिवर्सल का बेयर एक्ट खरीदना है। तो गाइस हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है कि ये अलग-अलग हमारे टॉपिक्स हैं जो हमें पढ़ने हैं। हमने पहला टॉपिक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो है वो शुरू किया हुआ है। तो गाइस अब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को हमने दो भागों में डिवाइड किया था, एक रिवॉल्ट ऑफ 1857 से पहले और एक उसके बाद। यानी पहले को हमने बोला था the company rule, जिसमें अलग-अलग से एक्ट्स हम देख चुके हैं पिछले वाली वीडियो में। अगर आपने नहीं देखे हैं या आपको क्लियर नहीं है तो गाइज आप उन्हें दोबारा देखें। और आज हम पढ़ेंगे the crown rule, जो अठारह सौ अट्ठावन से लेके जब भारत आजाद होता है 1947 में, तो गाइस उस तक के बीच, बीच में जो है क्या डेवलपमेंट्स हुई और Indian Constitution के ऊपर उन सभी एक्ट्स का क्या प्रभाव है, ये सारी डिटेल में हम देखेंगे। तो देखिए जब क्राउन रूल के बारे में बात की जाती है तो ये अठारह सौ सत्तावन का जैसे ही विद्रोह खत्म होता है तो एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है अठारह सौ में, यानी 1858 में। गाइस एक कंसेप्ट आपका मैं और क्लियर कर दूँ कि देखिए अब यहाँ से ब्रिटिश इंडिया जो ब्रिटिशर्स थे वो यहाँ से एंटर होते हैं और यहाँ पर पीक पे होते हैं, लेकिन यहाँ से फिर उनका अब डाउनफॉल शुरू होना हो जाता है। देखिए यहाँ से जो रेगुलेटिंग एक्ट था इसमें वो पावर को अपना रहे थे, जगह-जगह जो प्रोविंसेस थी टेरिटरीज को अपनाना, अपने अंडर करना, उसके लिए इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लाया, सब्सिडियरी अलायंस लाए, काफी सारी जो है चीजें वो लाई। लेकिन अब यहाँ पर जब पहुँचते हैं तो इनके पास काफी सारा एरिया, लगभग पूरा भारत इनके अंडर आ जाता है और अब इनका फोकस जो है वो और प्रोविंसेस को कैप्चर करना नहीं होता है, बल्कि क्या फोकस होता है कि एक अच्छी प्रकार की डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इंडिया में एस्टेब्लिश की जाए। यानी ये हम देखेंगे कि अलग-अलग प्रोविजंस में कैसे मोर एंड मोर ये जो गवर्नेंस की प्रोसेस है उसको इम्प्रूव करने की तैयारी में ब्रिटिशर्स जुट जाते हैं। तो गाइस क्राउन रूल जो चलता है 1858 से लेके 1947 में, इसमें हम क्या-क्या देखेंगे? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट देखेंगे 1858 में आया गया, इसको गुड गवर्नेंस एक्ट भी कहा जाता है। उसके बाद अलग-अलग काउंसिल एक्ट्स आए थे, जैसे 1861 का आया, 92 का आया, 1909 का आया, जिसको हम मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी कहते हैं। और इसी में secretary of state for India का कंसेप्ट भी आपको देखने को मिलेगा। गाइज मोस्ट इंपॉर्टेंट है चैम्स मोंटे चेम्सफोर्ड जो रिफॉर्म्स थे, और इसे ही कहा जाता है government of India act of 1999। Guys most important है, काफी सारे जो फीचर्स हैं डायआर्की, काफी सारे फीचर्स Indian Constitution में इस एक्ट से लिए गए हैं। उसके बाद इसमें जो कुछ कमियाँ थी वो 1935 में एक एक्ट आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो गाइज ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। और फाइनली क्या आता है कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947 की किस प्रकार से भारत का विभाजन होता है, पाकिस्तान की संरचना होती है। तो गाइज ये अलग-अलग हम सारे प्रोविजंस देखते हैं। तो गाइज सबसे पहले शुरू करते हैं हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। तो गाइज क्या लिखा है, this significant act was enacted in the wake of the revolt of 1857 की जैसे ही ये 1857 का विद्रोह खत्म होता है तो उसके बाद ब्रिटिशर्स जो हैं अपना, और इसमें मैं आपको बता दूँ कि रिवॉल्ट ऑफ 1857 को फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वी डी सावरकर जी कहते हैं, यानी जो इंडियन हिस्टोरियन है वो इसे फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं, और जो ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के हिस्टोरियंस हैं वो इसे सिपाही म्यूटनी कहते हैं कि एक प्रकार से मिलिट्री का रिवॉल्ट था। तो गाइस इस एक्ट को और क्या कहा जाता है, it is also known as the act for the good government of India. इसने क्या किया, it abolished the East India Company की जो पहले गवर्नर जनरल हुआ करते थे या ईस्ट इंडिया कंपनी जो ट्रेडिंग के एक पॉइंट से आई थी, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे उसने एडमिनिस्ट्रेटिव फाइनेंशियल सेक्टर पे भी अपना कंट्रोल जो है जमा लिया। तो इसने क्या किया कि गवर्नमेंट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 को जो था, इसका दूसरा नाम क्या था? Act for the good government of India. It abolished the companies rule, कि इसने क्या किया, जो कंपनीज का रूल था वो उसको एबॉलिश कर दिया और अब जो इंडिया की टेरिटरी थी या रेवेन्यू सिस्टम था वो डायरेक्टली ब्रिटिशर्स के अंडर आ गया, यानी डायरेक्टली ब्रिटिश क्राउन के अंडर आ गया। जो क्वीन बोलेगी अब वही इंडिया में होगा, कंपनी के ऑफिशियल से किसी प्रकार की कोई जरूरत लेने की जरूरत नहीं है। तो गाइस ये अब हम देखते हैं डिटेल में कि इसके क्या-क्या फीचर्स थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के। देखिए सबसे पहला क्या रहा है, it provided that India henceforth was to be governed by and in the name of her majesty. Majesty होता है कि किसी के विल के ऊपर, अब हर मैजेस्टी यानी will of the queen of England, कि अब इंडिया जो है उसी तरीके से गवर्न किया जाएगा जैसे ब्रिटेन की क्वीन चाहती है। It changed the designation of the Governor General of India to that of Viceroy of India. तो गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन से एक्ट ने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की टर्म को चेंज किया वाइसराय ऑफ इंडिया की टर्म से, तो ये कौन सा था? Government of India act of 1858। Viceroy of India was the direct representative of the British crown in India. तो गाइज अब ये डायरेक्ट ऑफिशियल आ गया था कि जैसे इसको ब्रिटेन से ऑर्डर मिलेगा वैसे ही ये इंडिया में काम करेगा। और इसी प्रकार जो फर्स्ट वाइसराय ऑफ इंडिया कौन बनते हैं, ये बनते हैं Lord Canning. Thus became the first viceroy of India. Guys आपके, आपसे जो है ये डायरेक्ट एग्जाम, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो गाइज इसके बाद क्या आता है, इसके अलावा भी और काफी सारे फीचर्स हैं। जैसे एक तो इसने क्या किया, एक तो हमने डिटेल में देखा कि इसने जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का टर्म था उसको चेंज कर दिया और क्या बोला कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं बल्कि एक वाइसराय ऑफ इंडिया भारत को गवर्न करेगा, एडमिनिस्टर करेगा, जो डायरेक्टरी कंट्रोल में होगा किसके, ब्रिटिश क्राउन के कंट्रोल में। उसके बाद दूसरा इसका प्रोविजन था, it ended the system of double government by abolishing the board of control and court of directors. तो गाइस क्या था कि इसमें जो ब्रिटिशर्स की तरफ से कुछ लोग होते करते, लोग हुआ करते थे जो किस प्रकार से बोर्ड ऑफ कंट्रोल का जो डिसीजन होता था उसी को इंप्लीमेंट करते थे ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। तो गाइस इस प्रकार के जो दोनों बॉडीज थी इसको जो है अबॉलिश कर देता है कौन सा गवर्नमेंट जो एक्ट होता है government of, sorry act of good government 1858 का जो आता है। It created a new office secretary of state for India. इसके अलावा इस एक्ट में क्या प्रोविजन होता है कि वाइसराय ऑफ इंडिया के अलावा एक secretary of state for India होगा। It was vested with complete authority and control over Indian administration. The Secretary of State was a member of the British Cabinet and was responsible ultimately to the British Parliament. तो गाइस ये क्या काम होता था इसका, ये एक कैबिनेट मिनिस्टर होता था ब्रिटेन का, तो वहां पर इसको यानी जवाबदेही देनी होती थी कि इंडिया में किस प्रकार से चल रहा है। यानी जैसे आज की डेट में अगर मैं आपको बताऊँ कि नॉर्थ ईस्ट की डेवलपमेंट के लिए एक यूनियन कैबिनेट में स्पेशल मिनिस्टर नॉर्थ ईस्ट के लिए है, तो इसी प्रकार ब्रिटिशर्स ने एक कैबिनेट मिनिस्टर को इस पोस्ट पर बिठाया, किस पोस्ट पर? Secretary of state for India, की ओवरऑल जो इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन चल रही है उसको ब्रिटिश पार्लियामेंट में रिपोर्ट करने के लिए। It established a 15 member council of India to assist the Secretary of State for India. तो गाइस इस मिनिस्टर को, इस कैबिनेट मिनिस्टर को secretary of state for India को हेल्प करने के लिए एक 15 मेंबर की काउंसिल भी, कमेटी भी बनाई गई। The council was an advisory body, और ये क्या एडवाइस करती थी इस secretary of state for India को। The secretary of state for India was made the chairman of the council. तो ऑब्वियसली इस काउंसिल का चेयरमैन कौन था? Secretary of state for India. The Act of 1858 was, however, largely confined to the improvement of the administrative machinery by which the Indian government was to be supervised and controlled in England. तो गाइस इस एक्ट का मेन प्रोविजन क्या था कि किस प्रकार की इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन चल रही है, गवर्नेंस चल रही है, उसको किस प्रकार से और इम्प्रूव करना है, ये सारी रिपोर्टिंग करनी ब्रिटिश पार्लियामेंट में कौन करता था? ये secretary of state for India करता था। और इस एक्ट का भी एक ही प्रोविजन था कि अब और टेरिटोरियल कैप्चर नहीं करना है, बल्कि जो टेरिटरी इंडिया में है उसी में गवर्नेंस को इम्प्रूव करना है। It did not alter in any substantial way the system of government that prevailed in India. तो गाइस इस, इस एक्ट के दौरान जो ऑलरेडी गवर्नमेंट का सिस्टम चल रहा था, गवर्नेंस का सिस्टम चल रहा था, उसमें कुछ मेजर चेंज नहीं किया गया। सिर्फ यही किया गया कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे जो, उनकी जगह वाइसराय ऑफ इंडिया बना दिया गया। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को खत्म करके अब डायरेक्ट क्रोन के अंडर आ गया secretary of state for India. तो गाइस इस प्रकार के कुछ प्रोविजंस आपको देखने के मिलेंगे act of good government for India जो 1858 में आता है। गाइस इसके बाद भी जो है लगातार एक प्रकार की शत्रुता चलती रहती है ब्रिटिशर्स के जो ऑफिशियल्स थे और जो प्रिंसली स्टेट्स थे। अब ब्रिटिशर्स क्या करते हैं कि ब्रिटिशर्स जो प्रिंसली स्टेट्स छोटे-छोटे रजवाड़े होते हैं उनको अपने कॉन्फिडेंस में लेने की कोशिश करते हैं। अब इसके लिए क्या आता है Indian council act of 1861। After the Great Revolt of 1857, the British government felt the necessity of seeking the cooperation of the Indians in the administration of their country. तो गाइस टेरिटरी काफी ज्यादा थी ब्रिटिशर्स के पास और इसको टेरिटरी को कंट्रोल करने के लिए ब्रिटिशर्स के पास इतने ऑफिशियल्स नहीं थे, इतनी स्ट्रेंथ नहीं थी। तो अब ब्रिटिशर्स ने क्या सोचा कि जो यहाँ के लोकल राजे हैं, यहाँ के लोकल पॉपुलेशन है, उनको हम कन्विंस करते हैं किसी तरीके से और एडमिनिस्ट्रेशन को सुंदर बनाने के लिए हम इनकी हेल्प लेते हैं।
In pursuance of this policy of association, three acts were enacted by the British Parliament in 1861, 92 and 1909. तो गाइज़ ये सब करने के लिए लोकल जो राजा लोग थे या लोकल पॉपुलेशन थी इंडिया की, उनको अपने कॉन्फिडेंस में लेने के लिए इस प्रकार के काउंसिल एक्ट्स बनाए जाते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो 1861 में इंडियन काउंसिल एक्ट आता है उसके क्या प्रोविजंस थे। It made a beginning of the representative institutions by associating Indians with the law making process. कि जो भी कानूनी, कानून को बनाने की व्यवस्था थी, जो प्रोसेस थी, अब उसमें इंडियंस को भी इंक्लूड किया जाने लगा। It thus provided that the Viceroy should nominate some Indians as non-official members of his expanded council. कि ये जो काउंसिल होगी, जो लॉ बनाएगी, जो secretary of state for India को असिस्ट करेगी, इसमें कुछ इंडियंस भी होंगे, लेकिन ये नॉन ऑफिशियल होंगे। यानी जब कोई डिसीजन लेने की बारी आएगी तो ये वोट नहीं कर पाएँगे, ये केवल एक एडवाइजरी नेचर होंगे। इसी को देखते हुए in the year 1862 Lord Canning the then viceroy nominated three Indians to his legislative council. तो लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग जो होते हैं वो अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में तीन भारतीयों को शामिल करते हैं। कौन-कौन से थे? The Raja of Banaras, the Maharaja of Patiala and sir Dinkar Rao. तो गाइस ये मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, लेकिन Polity में हम देखेंगे कि किस प्रकार से धीरे-धीरे इन्होंने सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर की, कि कैसे पहले ब्रिटिशर्स ने इंडिया में आकर अटैक किए, टेरिटरी को कंट्रोल में लिया, रेवेन्यू को सोर्सेज को अपने अंडर लिया, उसके बाद रिवॉल्ट होता है और फिर ये उस रिवॉल्ट में किसी तरीके से जीत जाते हैं या वो रिवॉल्ट सक्सेसफुल नहीं होता। फिर ये देखिए अब की जो लोकल पॉपुलेशन या लोकल जो किंग्स थे उनको अपने कॉन्फिडेंस में लेके, यानी एक फेडरेशन बनाने की फिराक में है। तो गाइस देखते हैं इसके बाद एक्ट आता है जो इंडियन काउंसिल एक्ट आता है 1892। इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं? It increased the number of additional, यानी जो मैंने अभी रिसेंटली बात की कि जो नॉन, अ, इंडियंस की जगह वहाँ पर इंडियंस को भी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में इंक्लूड किया जाने लगा, तो उसमें जो स्ट्रेंथ थी उसको बढ़ाया गया। It increased the number of additional non official, non official कौन से हो गए? Indian members in the central and provincial legislative councils, but maintained the official majority in them. लेकिन उसमें ऑफिशियल जो इंग्लिश लोग थे वो ज्यादा थे। मानिए कि अगर 50 लोगों की थी तो 25 से ऊपर जो है वो इंडियंस नहीं थे, इंडियंस 25 से कम ही थे। हालाँकि इनकी संख्या 3 से बढ़ाकर कुछ की गई, लेकिन ये 25 से ऊपर नहीं की गई। It increased the functions of legislative councils and gave them the power of discussing the budget and addressing questions to the executive. तो गाइस इस एक्ट में ये भी प्रोविजन किया जाता है कि जो बजट होगा, बजट की मैनेजमेंट की कहाँ से कितना रेवेन्यू आएगा, कहाँ से कितना खर्चा करना है, अब ये वाला फंक्शन भी ब्रिटेन की जगह या secretary of state for India जो खुद डिसाइड किया करते थे, वो भी अब इसी लेजिस्लेटिव काउंसिल को दिया जाने लगा। The act made a limited and indirect provision for the use of election in filling up some of the non-official seats both in the central and provincial legislative councils. The word election was however not used in this act. तो गाइस क्या होता है कि इसमें एक प्रकार से मैंने आपको बताया कि नॉन ऑफिशियल यानी इंडियंस को भी लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंक्लूड किया जाने लगा। अब उनके लिए इलेक्शन का एक प्रोसेस चलने लगा कि कौन डिसाइड करेगा, ये लोकल पॉपुलेशन डिसाइड करेगी, लोकल लोग डिसाइड करेंगे कि कौन से रिप्रेजेंटेटिव को लेजिस्लेटिव काउंसिल में भेजना है। तो गाइस अगर मोटे मोटे शब्दों में देखें तो ये इलेक्शन का कंसेप्ट आपको इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 से ही देखने को मिलेगा। तो गाइस देखते हैं नेक्स्ट, इसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909। तो गाइस 1909 का ये जो एक्ट आता है it is also known as Morley Minto reforms. क्यों? क्योंकि मॉर्ले मिंटो जो थे लॉर्ड मॉर्ले थे, he was the then secretary of state for India, और जो लॉर्ड मिंटो थे ये वाइसराय ऑफ इंडिया थे। तो इन दोनों के दौरान जो है ये काउंसिल एक्ट आता है इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909, इन दोनों के नाम के कारण वजह से तो Lord sorry Morley Minto reforms का नाम भी इसे दिया गया है। अब इसमें क्या फीचर्स होते हैं? It considerably increased the size of the legislative councils both central and provincial. The number of members in the Central Legislative Council was raised from 16 to 60. तो गाइस जैसे कि लगातार मैंने आपको बताया कि अब जो भी एक्ट आएगा उसमें एडमिनिस्ट्रेशन, उसमें गवर्नेंस की भलाई की बात की जाएगी, किस प्रकार से एडमिनिस्ट्रेशन को इंप्रूव करना है, इंडियंस को कन्विंस करना है, अब यही बातें होंगी। और यही कारण हुआ कि लेजिस्लेटिव काउंसिल की अचानक से 16 लोगों से 60 की स्ट्रेंथ कर दी जाती है मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स में, जो एक्ट आता है Indian Council of Indian Council Act of 1909। The number of members in the provincial legislative councils were not uniform. तो गाइस जो प्रोविंशियल हो गए, अलग-अलग जो रजवाड़े थे, तो उनमें कितनी स्ट्रेंथ होनी चाहिए लेजिस्लेटिव काउंसिल में, ये यूनिफॉर्म नहीं थी। लेकिन जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी उसकी यूनिफॉर्म होगी, एक ही होगी कि 16 से 60 मेंबर हो गया। It provided for the first time for the association of Indians with the executive councils of the viceroy and governors. तो गाइस इसमें क्या होता है कि इंडियंस और ब्रिटिशर्स मिल के काम करते हैं, चाहे वो काउंसिल वाइसराय की हो या किसी गवर्नर की हो। Satyendra Satyendra Prasad Sinha became the first Indian to join the viceroy's executive council. तो गाइस डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो वो जो वाइसराय होते हैं, वाइसराय कौन होते हैं तब? लॉर्ड मिंटो। उनकी काउंसिल में सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो है ये फर्स्ट भारतीय बनते हैं उसकी मेंबरशिप लेने के लिए। He was appointed as the law member. तो इसको क्या उपाधि दी जाती है? लॉ मेंबर। तो गाइस इसके बाद क्या प्रोविजन आते हैं? देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं historical background of India act की बात करूँ, जितने भी प्रोविजंस हैं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये 1919 का act. On August 20, 1917, the British government declared for the first time that its objective was the gradual introduction of responsible government in India. कि इंडिया में एक अच्छे प्रकार की डेमोक्रेटिक रिपब्लिक गवर्नमेंट को एस्टेब्लिश करना ही ऑब्जेक्टिव है किसका? ब्रिटिश गवर्नमेंट का, ब्रिटिश पार्लियामेंट का। ये अनाउंसमेंट होती है अगस्त 20 को 1917 को। आपको याद रखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आपको यही याद रखना है कि कौन से एक्ट से किस प्रकार के प्रोविजंस चेंज हुए। The government of India act of 1919 was thus enacted. तो जब ये अनाउंसमेंट होती है तो उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 इसकी एनेक्टमेंट होती है, इसको, इसको पास कराया जाता है ब्रिटिश पार्लियामेंट में, which came into force in the year 1921। तो गाइस ये पास कब होता है? 1919 में। इसी साल में जो है अप्रैल के महीने में जलियांवाला बाग ट्रेजेडी भी होती है। तो 1921 में इसे इंप्लीमेंट किया जाता है। This act is also known as Montagu Chelmsford reforms. क्यों कहा जाता है? जैसे मॉर्ले मिंटो में हमने देखा, ये जो मॉन्टेग थे ये secretary of state for India थे और जो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे ये वाइसराय ऑफ इंडिया थे। तो इन दोनों के ड्यूरेशन के दौरान ये एक्ट आया, तो इसीलिए इसे क्या नाम दिया जाने लगा? मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स। तो गाइज इसके काफी इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, वो भी हमें देखने होंगे। The features of this act were as follows. क्या क्या फीचर्स थे? It relaxed the central control over the provinces by demarcating and separating the central and provincial subjects. तो गाइस इससे पहले क्या होता था कि जो लेजिस्लेटिव, अ, काउंसिल थी सेंटर की, फेडरल काउंसिल थी, तो उसी के द्वारा मैक्सिमम लॉज जो थे बनाए जाते थे और जितनी भी प्रोविंसेस थी उन सब में यही काम, यही लॉज इंप्लीमेंट किए जाते थे। लेकिन जब ये एक्ट आता है 1919 में, तो इसमें कुछ प्रोविंशियल लेवल की भी ऑटोनॉमी दी जाती है इनको। कैसे? The central and the provincial legislatures were authorized to make laws on their respective list of subjects. तो किस पर क्या लॉ बनाना है ये सारे सब्जेक्ट्स पहले लिखे जाते हैं, देखे जाते हैं, और उसके बाद क्या किया जाता है कि इन सब्जेक्ट्स को डिवाइड किया जाता है कि कौन से सब्जेक्ट पर सेंट्रल लॉ बनाएगा, कौन से पर स्टेट बनाएगा और कौन से पर जो है दोनों बना सकते हैं। और गाइस एक ये भी कंसेप्ट था कि अगर कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जो इन सब्जेक्ट्स के अंडर आता है, यानी अदर देन these subjects कोई सब्जेक्ट आता है, तो वो उसे कहते हैं रेजिड्यूरी सब्जेक्ट। और ये रेजिड्यूरी पावर्स किसके पास थी? पास थी ये सेंटर के पास थी, ये फेडरल काउंसिल के पास थी। However, the structure of government continued to be centralized and unitary. It further divided the provincial subjects into two subjects. तो अब इसमें क्या बात की जाती है कि जो प्रोविंशियल लेवल के सब्जेक्ट्स थे उनमें डिवीजन होती है। किस प्रकार की डिवीजन? दो डिवीजन होती है। एक तो कुछ सब्जेक्ट्स ट्रांसफर्ड किए जाते हैं और कुछ रिजर्व किए जाते हैं, यानी कुछ ऐसे लॉज होते हैं जिनको सिर्फ जो है central provincial sorry central council ही बनाएगी, और कुछ ऐसे थे जिनको ट्रांसफर कर दिया गया, यानी उन पे लॉज जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स भी बना सकती हैं। The transferred subjects were to be administered by the governor with the aid of ministers responsible to the legislative council. तो अब जो प्रोविंशियल सिस्टम में प्रोविंसेस में गवर्नर थे, तो ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स में उन गवर्नर को लॉज बनाने थे और किसकी हेल्प से, जो उसके हेल्पिंग मिनिस्टर्स थे। The reserved subjects on the other hand were to be administered by the governor and his executive council without being responsible to the legislative council. यानी कुछ ऐसे थे, जैसे आज के कंसेप्ट की भारत, भारत के कंसेप्ट की बात करें तो यहाँ पर क्या है कि जो कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स है तो उन वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनको जवाब देना होता है लोकसभा में। तो गाइस ये जो ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स थे इनमें जवाब देना होता था, तो ये जो रिजर्व्ड थे इनमें किसी प्रकार की इंक्वायरी या किसी प्रकार का आंसर इनको नहीं देना होता था। किसको? एग्जीक्यूटिव काउंसिल को, सॉरी लेजिस्लेटिव काउंसिल को। This dual system of governance was known as dyarchy, which means double rule. तो ये क्या डबल रूल, यानी एक कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिन पर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी आंसर करेंगे और दूसरे पर किसी प्रकार की कोई आंसरेबिलिटी नहीं होगी, और इस डबल प्रकार के गवर्नेंस को क्या कहा जाने लगा, डायआर्की, और इसको आगे जाके खत्म भी किया जाता है एक्ट ऑफ 1935 से। तो गाइस ये कुछ प्रोविजंस थे इसके जो एक्ट ऑफ एक्ट ऑफ 1919 आया था। इसके बाद और भी कुछ सारे प्रोविजंस हैं। It introduced for the first time bicameralism and direct elections in the country. Bicameralism की डबल हाउसेस, एक लोअर हाउस एक अपर हाउस का कंसेप्ट जो है एक्ट ऑफ 1919 से ही लिया गया है। Thus the Indian Legislative Council was replaced by a bicameral legislature constituting of an upper house Council of State, जिसे आज की डेट में हम राज्यसभा कहते हैं, एंड लोअर हाउस जिसे आज की डेट में हम लोकसभा कहते हैं, इसे लेजिस्लेटिव असेंबली भी कहा जाता है। The majority of members of both the houses were chosen to direct chosen by direct election. तो गाइस इन बाइकैमरल का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस होता है, डायरेक्ट इलेक्शंस का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस होता है, और डायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू ही इन दोनों हाउसेज में जो है वो मेंबर्स भेजे जाते हैं। It extended the principle of communal representation by providing separate electorates for Sikhs, Indian Christians, Anglo-Indians and Europeans. तो गाइस इसके बाद क्या प्रोविजंस किए जाते हैं कि अलग-अलग पॉपुलेशन कम्युनिटी को देख के उनकी इन दोनों हाउसेज में रिप्रेजेंटेशन होगी, जैसे आज की डेट में भी चल रही है। तो ये सिख्स को भी दिएगी, जो इंडियन क्रिश्चियंस यानी जो क्रिश्चियन मिशनरीज ब्रिटेन से इंडिया में आए थे, उन्होंने भी कुछ भारतीयों को कन्वर्ट किया था क्रिश्चियनिटी में, तो उन्हीं को इंडियन क्रिश्चियंस कहा जाने लगा। एंग्लो इंडियंस, काफी सारे ब्रिटिशर्स ने इंडिया में आकर शादियां कर ली, उनके बच्चे और ये जो इस प्रकार की फैमिलीज बनी उनको एंग्लो इंडियंस कहा जाने लगा, या फिर यूरोपियंस जो डायरेक्ट वहीं के थे और इंडिया में आके सेटल हो गए थे। It provided for the establishment of a public service commission. Hence, a central public service commission was set up in 1926 for recruiting civil servants. तो गाइस इससे पहले जो एग्जाम हुआ करते थे सिविल सर्विसेज के, वो इंग्लैंड में ही हुआ करते थे, यानी अगर किसी को भी एग्जाम देना या क्लियर करना है तो उसे इंग्लैंड में जाके ही तैयारी करनी होती थी। लेकिन इससे क्या हुआ कि इसमें, इससे भारत में ही एक आज की डेट में जैसे यूपीएससी है तो उस समय इसको सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन कहा जाने लगा। इसका काम था कि सिविल सर्वेंट्स जो हैं उनकी रिक्रूटमेंट की जाए। तो गाइस इसके बाद इंपॉर्टेंट एक्ट आता है government of India act of 1935। इस एक्ट के क्या प्रोविजंस हैं? The act marked a second milestone towards a completely responsible government in India. तो गाइस देख रहे हैं लगातार आप एक्ट्स में इंप्रूवमेंट हो रही है, कभी इंडियंस को इंक्लूड किया जा रहा है, उनकी स्ट्रेंथ्स बढ़ाई जा रही है, उनको सर्विसेज में इंक्लूड किया जा रहा है। तो धीरे धीरे जो है ब्रिटिशर्स को ये पता लग गया कि भारत के जो लोग हैं ये भी एजुकेशन को ले रहे हैं, ये हमारे अंडर नहीं रहेंगे, तो सबसे बेटर यही रहेगा कि जो बोलेगा उसको अगर अपने साथ आप मिलाते चलेंगे तो कभी भी रिवॉल्ट की जो है पॉसिबिलिटी नहीं रहती। तो यही काम ब्रिटिशर्स ने भी किया। अब government of India act of 1935 जब आता है तो इसे हम एक सेकंड माइलस्टोन स्टेप कह सकते हैं कि गुड गवर्नेंस भारत में एस्टेब्लिश करने के लिए। यानी जो 1919 का एक्ट आया था उसमें भी काफी अच्छे प्रोविजंस थे। अब इसमें क्या प्रोविजंस थे? It was a lengthy and detailed document having 321 sections and 10 schedules. तो गाइज ये शेड्यूल्स, आर्टिकल्स और ये सारे कंसेप्ट जो हैं पार्ट्स का, ये भी government of India act of 1935 से लिए गए हैं। अब इसके कुछ हम इंपॉर्टेंट फीचर्स देखते हैं। देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट फीचर इसका क्या था कि ये एक्ट एक ऑल इंडिया फेडरेशन को एस्टेब्लिश करना चाहता था कि जो अलग-अलग स्टेट्स हैं वो खुद ही मिलें और एक ब्रिटिश फेडरेशन यहां पर बने। जैसे यूएसए में है, अलग-अलग 50 स्टेट्स ने मिलकर फेडरेशन बनाई हुई है। इंडिया में 28 स्टेट्स हैं, लेकिन ये फेडरेशन नहीं है, ये यूनियन है। तो गाइस यूनियन और फेडरेशन में क्या डिफरेंस होता है? यूनियन में अगर एक स्टेट अलग होना चाहे तो ये अलग नहीं हो सकती, फेडरेशन में ये अलग हो सकती है, यही मेजर डिफरेंस है। तो अब देखिए अलग-अलग रजवाड़े थे तो ब्रिटिशर्स चाहते थे कि बाई फोर्स तो हम इन्हें इंक्लूड नहीं कर सकते, लेकिन इनको हम क्या करते हैं, इनको कन्विंस करते हैं और एक अपनी फेडरेशन बनाते हैं।
इसी प्रकार के प्रोविजंस एक्ट ऑफ 1935 में थे। It provided for the establishment of an all India federation consisting of provinces and princely states as units. तो गाइज ये क्या चाहते थे कि जितने भी स्टेट्स थी, जितने भी प्रोविंसेस थे, प्रिंसली स्टेट्स थे, उन सबको अपनी फेडरेशन में इंक्लूड करना। The act divided the powers between the centre and the units in terms of three list. अब देखिए यहाँ पर क्या तीनों लिस्टों का जो है विवेचन आता है। फेडरल लिस्ट होती है, प्रोविंशियल लिस्ट होती है, कंकरेंट लिस्ट होती है। तो फेडरल लिस्ट में लॉ केवल सेंटर ही बनाएगा, यानी ब्रिटिशर्स ही बनाएँगे। प्रोविंशियल लिस्ट में जो राजे थे, प्रिंसली स्टेट्स के किंग थे, वो भी वो ही बनाएँगे। और कुछ कंकरेंट लिस्ट थी जिनमें ये दोनों लॉज बना सकते हैं। The residuary powers, guys residuary का मैंने आपको बताया कि अगर इन तीनों लिस्टों में कोई सब्जेक्ट नहीं आता है तो वह फोर्थ सब्जेक्ट को हैंडल करने के लिए रेजिड्यूरी पावर का इस्तेमाल किया जाएगा। और ये रेजिड्यूरी पावर किसके पास थी? ये ब्रिटिशर्स का जो वाइसराय ऑफ इंडिया था उसमें ये एम्पावर्ड थी। However, the federation never came into being as the princely states did not join it. लेकिन गाइस इस प्रकार की फेडरेशन आपको देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि कोई भी प्रिंसली किंग ये नहीं चाहता था कि हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स रूल करें। तो गाइस इसके अलावा भी कुछ प्रोविजंस थे, जैसे जो 1919 में डुअल गवर्नमेंट या फिर डायआर्की का सिस्टम डेवलप होता है उसको ये अबॉलिश करता है, बोथ लेवल पे करता है प्रोविंसेस में, and introduced provincial autonomy in its place. तो गाइज ये ज्यादा ऑटोनॉमी देता है, यानी ये सिर्फ सब्जेक्ट्स नहीं देता बल्कि उनको एक प्रकार की इंडिपेंडेंस देता है, लिमिटेड इंडिपेंडेंस देता है, लेकिन इससे 1919 से ये बेटर था भारतीयों के लिए। The provinces were allowed to act as autonomous units of administration in their defined spheres. अब प्रोविंसेस के पास एक एरिया इनको बताया गया कि इस इस एरिया में, इस स्फीयर में आप लाज बना सकते हैं, आप काम कर सकते हैं और इसमें किसी प्रकार की ब्रिटिशर्स के द्वारा इंटरफेरेंस नहीं होगी। Moreover, the act introduced responsible governments in provinces, that is, the governor was required to act with the advice of ministers responsible to the provincial legislatures. तो गाइस प्रोविंसेस और प्रिंसली स्टेट्स में क्या डिफरेंस था कि जो प्रिंसली स्टेट्स थी वहाँ पर अब भी राजे थे, यानी भारतीय रूलर्स थे, लेकिन जो प्रोविंसेस थी वो अलग-अलग प्रोविंसेस थी, जैसे बॉम्बे हो गया, मद्रास हो गया, उड़ीसा हो गया। तो इसमें ये था पार्ट तो ब्रिटिशर्स का, लेकिन ब्रिटिशर्स के अलग-अलग गवर्नर्स इन एरियाज पे रूल किया करते थे। तो अब क्या हुआ कि जो प्रोविंसेस थे वहाँ पर एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट काम करेगी और जो गवर्नर काम करेगा वो किसकी हेल्प से करेगा, वो with the advice of ministers करेगा, और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर होगा उनको जवाबदेही भी करनी होगी। This came into effect in the year 1935 and was discontinued in the year 1939. तो गाइस ये काफी अच्छा एक्ट था।
इसमें इंडियंस भी डायरेक्ट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। हालाँकि कुछ महीने का ही रूल होता है, दो सवा दो साल का। उसके बाद जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस रिजाइन कर देती है और ये एक्ट खत्म हो जाता है। कब खत्म होता है? 1939 में। अब इसके अलावा भी कुछ प्रोविजंस थे। It extended franchise, about 10% of the total population got the voting right. तो गाइस इससे पहले जो है वोटिंग बहुत कम हुआ करती थी या वोटिंग का कोई तरीका नहीं था, लेकिन ये लीगल राइट इनको मिल जाता है। 10% लगभग पॉपुलेशन होती है इंडिया की कि वो किस प्रकार के कार्य को करना है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनने के लिए। लगभग भारत की 10% पॉपुलेशन को राइट दिए जाते हैं। कौन से राइट? Voting right. इसके अलावा ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एस्टेब्लिश करने की भी बात की जाती है इस एक्ट में। क्यों की जाती है? To control the currency and credit of the country, कि कंट्री में पैसा कहां आ रहा है, कहां जा रहा है, किस प्रकार से रेवेन्यू लेना है, किस प्रकार से खर्चना है। गाइज इस सब की मेंटेनेंस के लिए reserve bank of India act भी आता है जो, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इसकी एस्टेब्लिशमेंट होती है इन द ईयर 1935 में। गाइज इसके अलावा भी अच्छे प्रोविजंस हैं, जैसे इसमें सिर्फ फेडरल या सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन की ही बात नहीं की जाती है, इसमें यह कहा जाता है कि सेंट्रल लेवल के सिविल सर्वेंट्स को रिक्रूट करने के लिए तो ये सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन ठीक है, लेकिन ऐसे ही सिविल सर्वेंट्स हमें प्रोविंशियल लेवल पर भी चाहिए और प्रोविंशियल लेवल पर ऐसे सिविल सर्वेंट्स की रिक्रूटमेंट के लिए ये प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन की बात करते हैं और joint public service commission for two और मोर प्रोविंसेस। तो गाइस जैसे आज की डेट में किसी स्टेट का पीएससी होता है, अगर दो या तीन स्टेटें मिलकर एक जॉइंट बनाती हैं पीएससी तो उसे क्या कहा जाता है? जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन। तो गाइस ये जो सारे प्रोविजंस थे ये एक्ट ऑफ 1935 में थे। तो गाइस वीडियो लंबी हो जाती है, अगर मैं नेक्स्ट एक्ट जो act Indian independence act of 1947 भी इसमें डिस्कस करता तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में छोटी सी वीडियो बनाऊंगा और उसमें ये डिस्कस कर दूंगा। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसी लगी आप जरूर Comment बॉक्स में Comment करके बताएं। इसके अलावा आप किसी प्रकार का सुजेशन देना चाहते हैं तो गाइज आप Comment बॉक्स में भी डाल सकते हैं या almightyguidance@gmail.com पर भी मेल कर सकते हैं। गाइज वीडियोस अच्छी लगते हैं तो आप इन्हें Like करें, दोस्तों तक Share करें। गाइज अगर आप लगातार इसी प्रकार के वीडियोस चाहते हैं तो आप almighty Guidance के यूट्यूब चैनल को Subscribe करके रिंग बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक करें ताकि हर एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। गाइज हर एक वीडियो का पीडीएफ जो है almighty Guidance को आप टेलीग्राम पर ज्वाइन करके भी पा सकते हैं। फेसबुक पर भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है, आप वहां पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। गाइज वीडियोस देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।